नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज बात करेंगे बहुत शानदार टॉपिक, बहुत अच्छा टॉपिक इंजेक्शन मोल्डिंग के प्रोस्पेक्टस से one of the best topics. तो आज जो बेस्ट टॉपिक है हमारा वो क्या है, क्या है आपका मोल्ड सेटिंग। आप एक पेज देख रहे हो, पीएलसी का पेज है ये, मोल्ड सेटिंग जो है वो किस तरीके से हम करते हैं, तो आप, हम आपको इस पेज के द्वारा कंप्लीट मोल्ड सेटिंग सिखाएंगे, क्योंकि मोल्ड सेटिंग जानना बहुत ज़रूरी होता है इंजेक्शन फील्ड पे। चाहे आप जो इंजेक्शन मोल्डिंग पे आप जब मशीन्स वगैरह जितना भी मोल्ड वगैरह लोडिंग अनलोडिंग, उसके बाद सेटिंग का प्रोसेस, ये सब सेटिंग का प्रोसेस है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। मोल्ड सेट करना सीख गए तो आप मतलब काफ़ी कुछ सीख गए इंजेक्शन मोल्डिंग में, क्योंकि सेटिंग करना एग्जैक्टली नहीं आता है लोगों को, किस तरीके से सेट करते हैं, क्यों हम ये चीज़ें रखते हैं। आप सेट कर ले जाओगे, सब चला लेते हो, प्रोडक्ट निकाल लेते हो, पीस निकाल लेते हो, लेकिन एग्जैक्टली मालूम बहुत कम ही लोगों को होता है कि ऐसा क्यों करते हैं, स्पीड कहाँ कहीं बढ़ाते हैं तो कहीं घटाते हैं, ऐसा हम क्यों करते हैं, प्रेशर जो है वो घटाना बढ़ाना कैसे, पोजीशंस कैसे सेट करते हैं, ये सारी चीजें आपको इस वीडियो में मिल जाएंगी। ये वीडियो की जो ये पीएलसी का पेज है, ये हमारी Forja machine, FUTECH injection moulding machine का शानदार मॉडल फोर्जा है, उसकी जो पीएलसी का पेज है उस पर हम आपको लेके चलते हैं। तो देखिए शुरुआत करते हैं दोस्तों, बिना टाइम गंवाए समझिए। सबसे पहले आपका जब आप जब मोल्ड को मशीन पे फिट करते हो, क्लैंप कर दिए, तो मोल्ड आपका बंद होता है। तो अब आप, अब हमको मोल्ड को ओपन करना है, मोल्ड की ओपनिंग देनी है। तो सबसे इजी होता है, आप मशीन पे गए, आपने मोल्ड एडजस्टमेंट बटन या सेटिंग वाली बटन को दबाया, अलग-अलग पीएलसी पे अलग-अलग बटन होती, तो आपने उसको प्रेस किया और उसके बाद आप मोल्ड को ओपन कर रहे हो। <clears throat> उसको प्रेस करने के बाद आप मोल्ड को ओपन ओपनिंग दे रहे हो। तो सेटिंग मोड पे जब ओपनिंग दोगे तो मोल्ड आपका खुलता हुआ चला जाएगा। जब मोल्ड खुल रहा है इस तरीके से, तो अब आपको डिसाइड करना है कि कितनी ओपनिंग देनी है। तो दोस्तों ओपनिंग जो है वो हम प्रोडक्ट के हिसाब से देते हैं कि बढ़िया आपका प्रोडक्ट आराम से बाहर आ जाए, बहुत ज्यादा भी नहीं खोलना है और बहुत कम भी नहीं खोलना। कम क्यों नहीं खोलेंगे? कम इसलिए नहीं खोलेंगे, पता चला आपका प्रोडक्ट ही अटक रहा है। ज्यादा नहीं खोलेंगे मतलब कि बहुत ज्यादा भी ओपनिंग नहीं देना, प्रोडक्ट आपका बहुत छोटा है और ओपनिंग बहुत दिए दे रहे हो, तो इससे क्या होगा, मोल्ड जब ओपन होगा क्लोज होगा, वो साइकिल टाइम ज्यादा खाएगा आपका। तो उसको बचाने के लिए हमें एग्जैक्ट ओपनिंग देनी पड़ती, कितने में हमारा प्रोडक्ट बड़ी आसानी से निकल के बाहर आ जाए, एजेक्ट आउट हो जाए। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों वीडियो की। तो हमने क्या किया, अपना एंड पोजीशन दे दिया, मतलब मोल्ड को हमने सेटिंग मोड पे ले गए और एंड पोजीशन दे दिया कि बस अब हमको भाई इतने पे मोल्ड को रोकना है, हमने जाके वहां पे सेट कर दिया। जैसे कि मान लीजिए उस समय एंड पोजीशन आपकी आई 580 mm आपको दिख रही थी, आपने 580 सेट कर दिया कि हाँ 580 हमने ये एंड पोजीशन हमको देनी है जब आप ओपन कर रहे थे। तो दोस्तों क्या होता है, 580 पे आपने सेट कर दिया यहाँ पे, और मोल्ड को जब ओपन करेंगे तो 580 इसकी पोजीशन नहीं आती है, आपकी पोजीशन जो आएगी वो यहाँ एक्चुअल पोजीशन दिखेगी, जैसे 587.4 आई।
इंपॉर्टेंट क्या होता है कि जैसे ये क्यों 580 आपकी पोजीशन नहीं आती है? एग्जैक्टली, मतलब जैसे 580 आपने सेट किया 580 तो 580 ही क्यों नहीं आ जाती? मतलब कि ये बढ़ के क्यों आई? एक्चुअल पोजीशन जो आपको स्टेटस बार में दिखा हमेशा दिखेगा मशीनों पे थोड़ा बहुत तो बढ़ के ही दिखेगा तो ये बढ़ के क्यों आता है? एग्जैक्टली 580 पे ही क्यों नहीं रुक गया आपका ओपन? मतलब मोल्ड पे आपने ओपनिंग सेट करी मतलब 580 तो ये 580 पे ही क्यों नहीं रुकेगा जब आपका साइकिल चलेगा? इसलिए नहीं होता दोस्तों क्योंकि जैसे आपका सब साइकिल रन किया तो जैसे मशीन जो है वो मोल्ड जो है आपका खुल रहा है तेजी में खुल रहा है प्रेशर के साथ खुल रहा। जैसे आप कोई गाड़ी चला रहे हो बाइक चला रहे हो आप मतलब चलते चले जा रहे हो अब आपको पता है कि एक लाइन बनी हुई है इस लाइन पे हम हमको रुकना है तो आप जब लाइन पे जाके ब्रेक मारोगे तो तुरंत ब्रेक लाइन पे ही नहीं रुक जाओगे थोड़ा आगे चले जाओगे। तो वैसे ही आपका मोल्ड भी थोड़ा सा आगे चला जाता है ज्यादा नहीं थोड़ा बहुत जाता है तो वो उस हिसाब से यहाँ पे एक्चुअल सेट होता है वो डिपेंड करता है आपका एंड स्टेज पे क्या स्पीड और क्या प्रेशर होता है। तो बस सिंपल अभी आपको समझाएंगे सारी चीजें। अभी मान लीजिए आपका मोल्ड जो है आपने सेटिंग मोड से ओपन कर दिया एक आपने पोजीशन सेट कर दी 580 और क्लोज कर रहे हैं। अब उसको सेटिंग मोड पे ही आप मोल्ड को ऐसे बंद करते जा रहे हैं। कहां तक बंद करना है वो समझिए। यहां पे एक वो होता है लो प्रेशर का एक ऑप्शन होगा आपकी मशीन पे हो सकता है मोल्ड सेफ्टी करके लिखा हो मोल्ड सेफ्टी एंड पॉइंट करके लिखा हो इस तरीके की चीजें मेंशन हो सकती हैं वहां पे। तो आपका जहां पे कोर और कैविटी मैच करेगा जैसे कि आपको पता है मोल्ड में दो चीजें होती एक होता है कोर एक होता है कैविटी। तो जब कोर और कैविटी जब कोर आगे आके कैविटी में इस तरीके से मिल जाता है जिस पर्टिकुलर स्थान पे वो आपस में मिलते हैं वहां पे हम जो है ये पोजीशन सेट करते हैं। ये जो आपकी पोजीशन होगी लो प्रेशर वाली यहां पे सेट करेंगे। तो आप याद करिए वापस कि हम जब मोल्ड को बंद कर रहे थे तो हम सेटिंग मोड मतलब सेटिंग मोड पे बंद कर रहे थे क्योंकि अभी हमको सिर्फ पोजीशन थोड़ी सी सेट करनी। तो हम सेटिंग मोड पे हमने ओपन पोजीशन यहां डाली उसके बाद बंद करते वक्त हमने एक सौ चौवन पोजीशन अपनी जो है वो डाल दी लो प्रेशर मतलब कि एक सौ चौवन एमएम पे हमारा जो है कोर और कैविटी मैच करेगा। ये बंद करने की पोजीशन थी। सिर्फ हमने दो पोजीशन डाली याद रखिएगा सेटिंग मोड पे। सबसे पहले ओपन की पोजीशन दूसरी है जो हमारी मोल्ड सेफ्टी या लो प्रेशर का। यहां पे लो प्रेशर है लो प्रेशर मतलब यहां पे प्रेशर कम होता है इसलिए हम इसको लो प्रेशर कहते हैं दोस्तों। और यहां पे सिर्फ हम दो सेटिंग्स डालेंगे जैसा कि आप देख रहे हो। ये हम सेटिंग मोड पे मोल्ड एडजस्टमेंट इस मशीन पे आपको मोल्ड एडजस्टमेंट बटन से और जो है और आपकी कोई मशीन है तो वहां पे आपको सेटिंग बटन से मिल जाएगा। तो ये दो सेटिंग हमने डाली मोल्ड की ओपन वाली सेटिंग डाली और मोल्ड की क्लोज की जो है क्लोज का जो है एंड पोजीशन और मोल्ड ओपन का एंड पोजीशन हमने डाला। तो अब दोस्तों शुरुआत करेंगे जानना, क्योंकि इतना जानना जरूरी था, ये हम कैसे पाएं, क्योंकि ये दो चीजें बहुत जरूरी। उसके बाद अब हम बात करेंगे अपने वीडियो पे स्पीड प्रेशर फ्लो क्या-क्या चीजें हैं। चलिए समझते हैं, थोड़ा ध्यान लगा के देखेंगे तो मजेदार समझ जाएंगे, और समझ गए एक बार तो फिर मान लीजिए कि आप एकदम सितारा हो गए।
तो चलिए बताते हैं आपको इंजेक्शन मोल्डिंग का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक था, शुरुआत करते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे 580 आपने सेट किया था, सिंपली आपने 580 सेट कर दिया था। अब आपका मोल्ड खुल रहा है, पूरा ओपन हो रहा। ओपन होगा तो जैसा मैंने बताया 580 पे नहीं एग्जैक्ट रुकेगा, थोड़ा आगे जाएगा। मान लीजिए आपका मोल्ड गया 587.4, मतलब आपने 580 पे उसको रोकना चाहा, वो चलता चला गया थोड़ा सा आगे 587 पे रुका जाके, बहुत सिंपल हुआ। अब 587 पे वो रुका तो अब जो है आपको पहला स्टेज डालना है। अब हम मोल्ड को बंद करने चल रहे हैं दोस्तों। हमने सिर्फ पिछले बार लो प्रेशर का जो कोर एयर कैविटी मैच हुई थी एक सौ चौवन पे, वो डाल के हमने छोड़ दिया था। अब हम प्रॉपर सेटिंग करेंगे किस स्टेजेस में, क्योंकि यहां मोल्ड बंद हो रहा, हमारा stage one, stage two, stage three, low pressure, stage four, high pressure, stage five, मतलब पांच स्टेजों में आपका मोल्ड इस जगह बंद हो रहा। स्टेज जो है वो मोल्ड पे डिपेंड करता है कितना आपका किस तरीके का मोल्ड है, तो उस हिसाब से स्टेजेस होते हैं इस पे। तो स्टेजेस जो है यहाँ पे पांच स्टेजों पे आप समझ लीजिए, क्योंकि मैक्सिमम जो है पांच छह स्टेजेस ज्यादातर होते हैं, तो हम इसी पे समझा देंगे आपको, तो आप कम भी हो ज्यादा भी हो समझ लीजिएगा क्या कॉन्सेप्ट होता है इसी पे। तो दोस्तों चलिए पहली स्टेज पे चलते हैं हम, जैसा मैंने बताया फर्स्ट स्टेज। अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट याद रखना है, जब आप मोल्ड को बंद करने चलते हो, मोल्ड को आप क्लोज कर रहे हो, मतलब कोर और कैविटी आपकी आपस में पास आ रही, उस समय क्या होगा, उस समय आपका जो स्टेज वन पे आप जो पोजीशन सेट करोगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। मतलब, मतलब एग्जैक्टली बता रहा हूं, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि इसका कॉन्सेप्ट जो है ना ये बहुत जल्दी इजीली समझ नहीं आता, मैं आपको समझाऊंगा बहुत जल्दी में। क्योंकि यहां पे आपने देखा एक्चुअल पोजीशन जो था पांच सौ सतासी था, आपने सेट किया था 580, मतलब बहुत, मतलब आपने जब मोल्ड को ओपन किया 580 सेट कर दिया, 580 पे मोल्ड रुका नहीं, एक्चुअल वो चला गया 587 तक। तो आपको इसकी पहली पोजीशन स्टेज की सेट करनी है, तो आप इससे हमेशा कम रखोगे, 587 से हमेशा कम रखनी है आपको। आप कभी भूल के भी यहां 587 है तो 588, 89, 90 नहीं डाल देंगे। किस तरीके से, जैसे आप यहां पे देख लीजिए, आपको दिखा देते हैं। जैसे आपने यहां पे एक, अ, आपको मिलेगा, जैसे ही देखिए यहां पे 587.5 आपकी पोजीशन थी और आप यहां डाल दिए 600। 600 जैसे डालोगे ना कुछ नहीं होगा आपकी मशीन का जो फंक्शन है वो उस तरीके से, क्योंकि अब 600 तक तो वो जा ही नहीं रहा, तो आपकी स्टेज जो है वो बाईपास हो जाएगी, डायरेक्ट मोल्ड खूब तेज चलेगा, मशीन पे जर्क मिल जाएगा, एकदम से मशीन हिल जाया करेगी या चलेगा या नहीं। तो ये सब बहुत दिक्कतें हैं, तो इनको आपको समझना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो आप हमेशा कुछ नहीं करना आपको, ये जो एक्चुअल पोजीशन आएगी इससे कम डाल देना, मतलब थोड़ा अपने दिमाग से भी डालना कि थोड़ा बहुत, क्योंकि कोई भी चीज खड़ी है तो उसको हमको थोड़ा सा मूव कराना है, तो इसलिए हम ऐसा इससे कम डाल देते हैं कि उतने एमएम जो है हमारा आराम से स्मूथली मोल्ड उठे, क्योंकि कोई भी चीज जैसा मैंने बताया एकाएक जैसे आपकी गाड़ी है, मतलब 100 की स्पीड पे आप उठा दोगे उसको तो क्या होगा, आपकी गाड़ी एकदम हिल डुल जाएगी, जर्क मार देगी। वैसे ही मोल्ड है आपका, मोल्ड मतलब अब बंद करने चल रहे हो तो इकट्ठा उसको खूब स्पीड में नहीं उठा दोगे, थोड़ा सा स्पीड और ये सारी चीज़ें कम करके रखते हैं। किस लिए? क्योंकि ताकि आपके मशीन पे ना झटका ना लगे, जर्क ना लगे, बहुत इंपॉर्टेंट। तो पहली स्टेज पे दोस्तों इंपॉर्टेंस क्या हुआ, पोजीशन हमने सेट की, पोजीशन हमने इससे एक्चुअल पोजीशन से कम सेट करी। अब बात आ जाए दोस्तों फ्लो की। फ्लो मतलब स्पीड, मोल्ड कितनी स्पीड में चले, तो स्पीड भाई स्पीड कम रखो, क्योंकि कम रखना चाहिए और हमेशा ही रखना चाहिए, क्योंकि आप बहुत तेज में मोल्ड लेके तो मतलब कुछ तो उसको टाइम दो कि वो मोल्ड जो है स्टार्टअप ले ले। मतलब अब एक साथ आप दौड़ने जा रहे हो तो एक साथ नहीं खूब तेज दौड़ने लगोगे, मतलब कुछ तो माइन्यूट सेकंड ऐसा दोगे जिसमें हल्का स्टार्टअप लोगे। तो उसी तरह से मोल्ड को स्टार्टअप देने के लिए हम जो है पहले स्पीड कम रखेंगे और प्रेशर जो है थोड़ा प्रेशर रहेगा, क्योंकि खड़ी मतलब मोल्ड अब ऐसे रुका हुआ तो स्पीड भी कम है दोस्तों, तो हमको थोड़ा प्रेशर देना पड़ेगा, प्रेशर थोड़ा बढ़ा के रखेंगे ताकि मोल्ड जो है वो आगे मतलब बढ़े, क्योंकि वो रेस्ट पे है एकदम रुका हुआ। कोई भी चीज़ एकदम रेस्ट पे हो तो उसको ढकेलने के लिए आपको प्रेशर देना पड़ेगा। तो उसी तरीके से हमने यहाँ पे पहले, पहली स्टेज में हम सिंपली क्या करते हैं।
दोस्तों सैंपल वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। पूरा वीडियो देखने के लिए हमारे ऐप या वेबसाइट पर विजिट करें। हमारी वेबसाइट है www.plastotech.in और प्ले स्टोर पर जाके आप हमारा ऐप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं जिसका नाम है PLASTOTECH. तो मिलते हैं वहीं पर और सीखते हैं और भी चीज़ें।